अधिवक्ता के साथ अपरहनम वे मारपीट कर फिरोती मांगने के मामले में जिलाबार एसो शिहिनने की कारवाई की मांग नसरवार थाना अंत्रकत अधिवक्ता के साथ अक्याद बदमाशों ने की मारपीट दो लाख रुपे की मांगी फिरोती MB Mobile City आपके लिए लाया है भरोसे मंद Mobile Repair Service और शानदार Mobile Accessories की नई रेंज तो नए Mobile Phone खरीदने से पहले आए MB Mobile City पर जहां हम आपके पुराने Phone को तयार करके बना सकते हैं बिल्कुल नया आपके शहर में Mobile Repair Services और Mobile Accessories का एक मात्र विश्वस्निय संस्थान MB Mobile City गांधी भवन के सामने Station Road अजमेर साथ दिसंबर को नसीरबाद थानांतर का तग्यात बदमाशों ने अजमेर जिलाबार एक होटल पर मिलने बुलाया जहां पहुंचने पर अधिवक्ता दिवेंदर के साथ उन्हें बोलेरों में बिठा कर अन्यत्र स्थान पर ले गए और जबरन मारपीट कर दो लाख रुपे की फिरोती देने की मांग करने लगे इस दर्मियान बदमाशों ने अधिवक्ता के साथ गाली के लोच और मारपीट की इसके बाद आरोपी उनकी जेव से एक हजार रुपे सोने की चैन और घड़ी छीन कर उन्हें हाईवे पर पटक कर फरार हो गए इस मामले में नसीराबाद सदर थाना पुलिस द्वारा कोई कारवाई नहीं किये जान उन्होंने राजे सरकार से प्रोटेक्शन एक्ट जल्द लागू करने की भी मांग की है पर फरार होस्पिटलाइज होना का फिस सारी उनके साथ मारपीट केई गई उसके बाद उन अधिवक्तों के द्वारा वाणा सिरावाध थाने पर मुकदमा दर्ज किया गया लेकिन आज जिवस तक अभीष गणओं को गिरफतारी नहीं किया जा जिनको पांचों का नाम ज जब भी अभियोगण गिरफतार कर लिए जाएंगे कोई भी अधिवक्ता उसकी पैरवी नहीं करेगा। जब बार दोरा उनके और प्रेशराइज किया तब जाकर उनन रिपोर्ट धर्च की है तो इस तरह की कारवाई नहीं हो राजस्तान सरकार से हम प्रोटेक्शन एक्ट ही मांग कर रहे हैं जो लगबाग 2013 से करका रहे हैं और मध्यबर्द से सरकार ने इसको लागू कर दिया ज जैसे एड्वोकेट प्रोटेक्शन है यहां रागू किया जा राजस्तान में इस बरके बरपूर मांग की जा रही है और इसको लेका जैसे भी बीस्यार को लिखेत में कारवाई करेंगे और मुख्यमंत्र को ग्यापन भी देंगे कर दो